हेलो एवरीवन, खमागनी, welcome to food and fun by Poonam. कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने वाले हैं सिवैयों वाली खीर। तो चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, सेवइयों वाली खीर हम कभी भी बना सकते हैं। होली, दिवाली, ईद, राखी, किसी भी त्यौहार पे ये बहुत अच्छी लगती है और ये टेस्ट में तो है ही अमेजिंग। और जैसे गेस्ट को खाने पे बुलाया हो तो मीठे के लिए आप ये बना सकते हैं। आप इसे गरम गरम भी ले सकते हैं, फ्रिज में रख के ठंडा करके पुडिंग की तरह भी खा सकते हैं। ये बहुत ही यम्मी लगती है। तो चलिए बनाते हैं। सेवइयों वाली खीर बनाने के लिए ये हमारे INGREDIENTS हैं। मैंने एक bowl सेवइयाँ लिए, ये Vermicelli वाली सेवइयाँ हैं। एक Litre हम गोल्ड वाला दूध लेंगे, ये फुल फैट वाला है, इससे क्रीमी टेस्ट आएगा। आधा bowl मैंने चीनी ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो पौन bowl भी ले सकते हैं। दो tbsp के लगभग हमें देसी घी चाहिएगा। थोड़े ड्राई फ्रूट्स लिए हैं मैंने, काजू, बादाम, किशमिश और थोड़ी चिरोंजी ज़रूर लेना है। चार मैंने हरी वाली इलायची ली है और थोड़े केसर के धागे लिए हैं। अब सबसे पहले हम एक पतीले में दूध को डाल के और बॉईल होने को चढ़ा देंगे। दूध बॉईल हो जाए। एक bowl दूध में हमें केसर भिगो देना है। अब ये कढ़ाई में थोड़ा घी डाल के, आधा चम्मच घी डाल के और हम ये ड्राई फ्रूट्स हल्के से फ्राई कर लेंगे। फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स ना एकदम क्रंची वाला टेस्ट देंगे। तो ये मैंने ड्राई फ्रूट्स फ्राई कर लिए हैं। अब बाकी का घी डाल के और अब हम ये सेवई को फ्राई कर लेंगे और बाकी का घी डाल के अब हम सेवई को भून लेंगे। फ्लेम को लो ही रखना है और धीमे धीमे इनको भूनना है। फ्लेम तेज़ मत कीजिएगा वरना ये जल जाती है और फिर खीर बनेगी तो ऊपर काली काली दिखेगी तो बहुत अच्छी नहीं लगेगी और टेस्ट में भी अच्छी नहीं लगेगी। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे इनको धीमे धीमे भूनना है। जैसे ये हल्का ब्राउन होगा फिर गोल्डन ब्राउन होने तक इनको भूनना है। जितना अच्छे से सेवई भुनेगी उतना ही अच्छा खीर बनेगी हमारी। ये गोल्डन ब्राउन होने लग गई है। सात से आठ मिनट लगे हैं इसमें, तो सात से आठ मिनट तक इनको धीमी आंच पे भून लीजिएगा। तेज़ आंच पे ये इतना स्वाद भी नहीं आएगा और कलर अजीब लगेगा, इसलिए आप धीमी आंच पे सात से आठ मिनट तक इनको भून लीजिएगा। ये देखिए हमारी सेवइयाँ भुन गई है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब इस स्टेज पे हम गरम किया हुआ दूध डाल देंगे। चलाते हुए दूध डाल देना है। एक bowl दूध मैंने रख लिया था, केसर के धागे भिगो दिए हैं उसमें और बाकी का सारा दूध इसमें डाल देंगे। चलाते हुए पकाना है। फ्लेम को मीडियम टू लो रख के लगभग दस मिनट तक, दस से बारह मिनट तक इसको पकाना है। फ्लेम को लो ही रखिएगा, ज़्यादा तेज़ मत कीजिएगा, मीडियम टू लो रख सकते हैं।
ये धीमे धीमे पकेगी तभी ये पूरा फूलेगी और फिर इनका एकदम घुलने लगेगी ये दूध में। इस तरह से चलाते रहिएगा दूध को। मैंने कढ़ाई में लिया है ताकि इसका अच्छे से क्रीमी टेक्सचर आए। ये मैंने फुल फेट वाला दूध लिया है और ये साइड से चलाते हुए, ऐसे साइड से, ऐसे साइड से चलाते हुए आप अच्छे से चलाते हुए बनाइएगा, जिससे एकदम रबड़ी वाला टेस्ट आएगा। जैसे दूध पकेगा ना, एकदम क्रीमी टेक्सचर आएगा, एकदम रबड़ी वाला स्वाद आएगा। ऐसे चलाते हुए साइड से खुरसते रहिएगा। ये साइड से चिपकना नहीं चाहिए। ये जो मावा चिपक रहा है, इसी से तो रबड़ी वाला टेस्ट आएगा, तो इसको जलने मत दीजिएगा और चलाते रहिएगा, धीमे धीमे चलाते हुए। बीच बीच में आप छोड़ सकते हैं, बट चलाते रहिएगा। और लगभग 10 से 12 मिनट तक पकाने के बाद ये हमारी सेवइयाँ फूल गई है। और ये देखिए अच्छे से पक गई है और थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है दूध, ये मिक्स हो गई है पूरी तरह से। अब दूध और सेवइयाँ एक लग रहे हैं, अलग-अलग नहीं लग रहे हैं। अब इस स्टेज पे हम वो जो एक बाउल दूध में केसर के धागे भिगोए थे वो वाला मिक्स कर देंगे। केसर वाला दूध डाल देंगे। केसर वाला दूध डालने से ये गाढ़ापन बैलेंस हो गया है इसका। तो एक बाउल दूध ज़रूर रख लीजिएगा, केसर के धागों के साथ लास्ट में डालना होता है। तो एक बाउल दूध डाल दिया है मैंने। और अब हम चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं आधा बाउल डाल रही हूँ, आप चाहें तो पौन बाउल भी ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो। अब चीनी के घुलने के बाद हम इलायची पाउडर डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। अब चलाते रहना है और अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। ये देखिए पक गई है अच्छे से, पूरा मिक्स हो गया है दूध और बहुत ही अच्छी गाढ़ी गाढ़ी बनी है एकदम। अब हम इसमें किशमिश और चिरौंजी भी डाल देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे ढक्कन लगा के दो मिनट और पकने देना है, जिससे सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। और दो मिनट बाद देखिए ये हमारी गाढ़ी मलाईदार खीर एकदम तैयार है। आप चाहें तो इसे गरम-गरम खाएं और चाहें तो इसको थोड़ा ठंडा करके फ्रिज में रख के पुडिंग की तरह भी काम में ले सकते हैं। ये ठंडा होने के कुछ देर बाद ये थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, कई बार चार पाँच घंटे बाद ये गाढ़ी हो जाती है। ऐसे में आप थोड़ा दूध गर्म करके और मिक्स कर लीजिएगा अगर ये गाढ़ी हो जाए तो। ज़्यादा देर बाद खाना हो तो थोड़ा सा आप इसको पतला रखिएगा। इसको सर्व करेंगे। ये देखिए तैयार है हमारी गाढ़ी मलाईदार एकदम यम्मी वाली खीर तैयार है, सेवइयों वाली खीर। तो यम्मी वाली खीर बना के आप सबके साथ शेयर कीजिएगा। अगर मेहमान घर पे आएँ तो इस तरह से आप खाने के बाद मीठे में परोसिएगा। तो सेवइयों वाली खीर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much all my subscribers. Have a great day.